भारति राजनीती और समाजवादी वर्क की एक बुलंद आवास गुरुवार 12 जन्वरी 2023 को हमेशा हमेशा के लिए खामोश हो गई जेरियों के पूर वरिश नेता और पूर सांसर शरद्यादव अब हमारी बीश नहीं रहे लेकिन उनकी जीवन गाथा आने वाली पीडी के लिए प्रेड़ना के सोत बन कर रहेगी शरद्यादव का जन्व भले ही मद्रपदेश में हुआ हो लेकिन उनकी छात राजनीती में कॉलिश की पंचायत से लेकर लोगतन्स की सबसे बड़ी आदालत संसर तक उनकी आवाद बूझती रही चात राजनीती से संसर तक का सफ़र तैकरने वाले शरद्यादव ने मद्रपदेश मूल का होते वे भी अपने राजनीतिक जीवन की धूरी बिहार और उत्रपदेश की सियासत में बनाई शरद्यादव ने मद्रपदेश, उत्रपदेश और फिर बिहार में अपना राज़नितिक दबदबा दिखाया और राष्टिर राज़निती में अपनी अलग पहचान बनाई बच्पन से ही पढ़ाई में थे अवल शरद्यादव का जन एक जुलाई 1947 को मद्रपदेश के होशंगा बात या बंदाई गाउ के एक सिसान परिवार में हुआ था शरद्बालिकाल से ही पढ़ाई में काफी होशी आते अपी प्रारंबिक शिक्षा के बाद उन्होंने इंजीनर बनने का सपना देखा इसके लिए उन्होंने मद्रपदेश के जबलपूर के इंजीनर कॉलेज में ताखिला लिया और बी की डिक्री हासी थी इंजीनर कॉलेज में बने चात्रसंग के अध्यक्ष यही वो वक्त था जब शरत राजनीती से प्रभावित हुए थे और उन्होंने नकेबल कॉलेज में चात्रसंग का चनाव लड़ा बलकि जबलपूर के ही इंजीनर कॉलेज के चात्रसंग अध्यक्ष पर चुले थे कॉलेज का नाम था रॉबर्ट्सन मॉडल साइंस कॉलेज वे एक कुशल वक्ता भी थे उन्होंने अपने डिग्री कोल्ड मेडल के साथ पूरी की थे डॉक्टर लुहिया के समाजवादी विचारों से हुए थे प्रेवित जब शर्द्यादव चात्राजनिती में मश्कूल थे तब देश में लोकनायक चैप्रकाश नारायन की लोककंत शुर्वाद और डॉक्टर राम अन्होर लहिया की समाजवाद की क्रांती की लहरे पर वांच चड़ रही थी और इन्ही विचारों से दूर कहीं यूवा शर्द्यादव विखा के प्रभावित हो रहे थी डॉक्टर लोहिया के समाजवादी विचारों से प्रेलित होका शर्द्यादव ने अपने मुख्य राजनिती सफर की शुर्वाद की युवानेता की तौर पर सक्रियता से कई अंदलोनों में भाग लिया और आपात साल के दौरान मीर्सा बंदी बनकर चेल भी करें 27 की उम्र में जीता लोग सबा चुनाओ और पहली बार पहुँचे सरसर शरद्यादव के राजनितिक जीवन की चुरुवाट 1907 में हुई थी वेकुल साथ बार लोग सबा सांसत भी रहे जबकि तीन बार राज सबा सबस से चुने गए विसरताइस सार की उम्र में पहली बार 1974 में मर्दपदेश की जबरपूर लोग सबा सीट से सांसत चुने गए इसके बाद उन्हें कभी पीशे मुड़कर नहीं देखा और उत्रपदेश की बदाईयों लोग सबा सीट और बाद में बिहार की मधे पुर लोग सबा सीट से भी सांसत चुने गए थे केंडर सरकार में भी समालेते हैं मंत्राले शरद्यालाग जनता दल के संसाबक सबस्यों में से एक कि वो 1999 नभे में केंडरे टेक्स्टाइल और फूर प्रॉससिंग मंत्री भी रहे उन्हें 1994 में जनता दल का कारेकारी अध्यक्ष चुना गया फिर बिहार में 1996 में पांच भी बार लोग सबा सांसत बीगे थे 1997 में जनता दल के राष्टे अध्यक्ष बने और फिर 1998 में जोज फर्नांडिस के सयोग से जनता दल युनाडेट पार्टी बनाए और NDA की खटक गलोगे शामीर भोकर केंज सरकार में फिर से मंत्री बने और ये सिल्सिला बदसूर चलता रहा, 2004 में शर्द्यादव राजसभा गए, 2019 में साथ भी बार सांसद बने लेकिन 2014 के लोगसभा चुनाओं में उन्हें माध्यपूर सीट से हार का सामन हाला कि जीवन के अंतिर पड़ाओं में अपने घने सहयोगे और विहार के मुक्तिमति नितीश कुमार से मनमताव भी हुआ, इसलिए शर्द्यादव ने जेडियू से नाता तोड़ लिया था शर्द्यादव के निधन के बाद आर्जेटी नेता लालुपसाद्यादव से लेकर विहार के डिक्तिम सिजस्री आदव के इंडि मंत्री अमिच शहा समेथ राहूल गांधी ने उन्हें याद किया हुआ WATI से महानग समायवादी नेता थे पसपसवादी थे सरजी में और घब ही कभी लग भी जाता थाएस भूलने के मामल mala हमें महायं लेकर की दुसरा कठो, पाथ नहीं रहा साथ। स्वस्त है, और बार बार यही कह रहे थे, कि आगे जो चुनौतियां हैं समझवादियों के आगे, उसको निपटने में आगे बर्चर करके लड़ाई लड़ो, और हम सब लोग आज उनके ना होने पर, सभी लोग दुखी हैं, मर्माहत हैं, और हम लोगों की कोशिश होगी कि उनके रा पर हम लोग चलें। स्री सरद्यादव जी का हम सब के बीच में न रहना, इस देश के सारवजनिक जीवन के लिए अपूर्ण यक्षति हैं। पांच दसक लंबे सारवजनिक जीवन में, सरद्य जी ने हमेशा जनता के मुद्दे उठाए, पिछडों के मुद्दे उठाए, और समाजवादी पार्टी के मूल सिध्धानतों को अंतीम सांस तक मूल आगे लेकर चलते रहें। जोइन पब्लिक मीटिंग में, मैं उनको जानता ने था। और पब्लिक मीटिंग खतर होने के बाद सब वापस जा रहे थे। तो मैंने उनको देखा वो सड़क पे चल रहे थे। काफी मतलब वहाँ पे कन्फूजन था, सब नेता निकल रहे थे। तो मैंने उनको देखा चलते हुए तो मैंने का शरद्यादव जी आप हमारे साथ चलिए। तो मैंने उनको गाड़ी में बैठा दिया। और फिर मैंने उनसे कहा कि शरद्यादव जी मैं जानता हूँ कि आप राजनेती को बहुत गेरी तरीके से समझते हो। तो मैं अगले दो घंटे का रास्ता था, मैंने कहा कि मैं अगले दो घंटे कुछ बोलूँगा ने। बस मैं आपकी राजनेतिक अनुभव जो है उसको मैं समझना चाता हूँ तो मैं चुप हो जाओंगो आप बोलिए। तो उन्होंने दो घंटे मुझे हिंदुस्तानी राजनेती के बारे में उनकी क्या राय थी, उनकी क्या व्यूपॉइंट थी ये समझाया। राजनीती और जीवन के अंतिम सफर में उनका परिवार हमेशा उनके साथ खड़ा रहा। न्यूजवर्ड इंडिया की ओर से भी शरत्याद आपको भाव भीनी स्रद्धान जिली। वियो रिपोर्ट न्यूजवर्ड इंडिया।